तो एक सवाल हम देख लेते हैं, और इस सवाल के अंदर ये दोनों शब्द इस्तेमाल किए गए हैं। दोनों शब्द कौन से इस्तेमाल किए गए हैं आप देखिए क्या कहता है, या पूरा हम सवाल कर लेते हैं एक बार। अभी हम बुक्स ऑफ बायर ही करते हैं। बुक्स ऑफ बायर का ये नीचे लिखा हुआ नहीं है, बायर का बुक बना लेते हैं। ये किताब का ही क्वेश्चन है और एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। तो हम books of buyer, books of buyer में हमें क्या क्या करना चाहिए, रूल क्या याद रखना चाहिए। सर सबसे पहले ना आप क्या करो, परचेज कंसिडरेशन निकालो। सर फिर आप क्या करो, जर्नल कर लो उसके एसेट्स को लेने का। फिर आप क्या करो, नई बैलेंस शीट। यही काम है बुक्स ऑफ बायर में। सेलर की बुक की अभी चर्चा ही नहीं कर रहा, एक बार और बायर की बुक एक हो जाए जिससे आपको थोड़ी आसानी और थोड़ा कंसेप्चुअल क्लियरिटी मिल जाए, फिर सेलर की बुक भी कर लेंगे। चलिए सर, तो पीसी निकालने के लिए क्या कहता है आप अपने समझदारी से बताइएगा। सर पीसी निकालने के लिए सर शॉर्ट नोट नीचे राइट कर दीजिए, अभी मैं सारा दे दूंगा, आप बताइए पीसी समझदारी क्या कहता है। कहता है Beta limited take over Alpha limited. भाई बीटा लिमिटेड टेक ओवर, अब ये बात ध्यान रखिएगा, कई बार कहता है Beta limited take over by Alpha limited, तो इसका मतलब अल्फा लिमिटेड बायर हो गया, समझे बात। कई बार ऐसे शब्द यूज करेगा। अब आप पहले तो जब भी क्वेश्चन हो ना तो पहले अपने दिमाग में सेट कर लीजिए कौन बायर है कौन सेलर है। तो भैया ये क्या है, यही है ना पक्का, और ये क्या है, ताकि हमें पता हो कि किसके एसेट्स को लेना है। पता चला आपने उल्टा सोच लिया और अपने एसेट्स को खुद ही खरीदे जा रहे हो, फिर पूरा ही गलत हो जाएगा। अगर आपने गलत सोच लिया तो क्या करोगे, अगर पता आपने सोच लिया अल्फा लिमिटेड बीटा को खरीद रहा है, आप उठा के सारे अल्फा लिमिटेड के एसेट्स को खरीद लोगे, वो पूरा ही गलत हो जाएगा। तो आपको पहले ये क्लियर होना चाहिए, ठीक है ना। अब सवाल में क्या कह रहा है, कह रहा है following terms, Beta limited discharge purchase consideration as under, यानी सीधा परचेज कंसिडरेशन को डिस्चार्ज करने की बात कर रहे हैं। कह रहा है वो कि हम उसे दस हजार इक्विटी शेयर सौ रुपए वाले दे देंगे और एट अ प्रीमियम पांच percent equity share holder Alpha limited. कहता है अल्फा लिमिटेड के जो मर्जी भी इक्विटी शेयर रहे थे हमें उससे कोई मतलब नहीं है, हम इसको उठा के दस हजार शेयर दे देंगे। यानी साहब कहने का मतलब है, कहने का मतलब है इसका, आपको ये पता चल गया कि उसको कितने इक्विटी देना है। तो आप ध्यान से सोचोगे तो कौन सा मेथड है यहाँ पे, पेमेंट की बात कर रहा है तो पेमेंट मेथड ही लग गया। इसने कहा कि मैं उसे इक्विटी शेयर कैपिटल दे दूंगा, और कितने दूंगा साहब, मैं दस हजार इक्विटी शेयर कैपिटल दे दूंगा, गुणा में भाई दस हजार पाँच परसेंट सौ वाले, और वो भी पाँच परसेंट प्रीमियम पे दूंगा, इसका मतलब एक सौ पाँच रुपए का उसको एक शेयर दिया जाएगा। अल्टीमेटली उसका वैल्यू अगर निकाला जाए तो कितने बन जाएंगे, उसका वैल्यू निकाला जाए तो कितने बन जाएंगे, दस हजार इंटू एक सौ पाँच, दस लाख पचास हजार इक्विटी के रूप में मिल गया उसे। आगे कहता है इशू भी करूंगा मैं उसे प्रेफरेंस शेयर ऑफ सौ रुपए का एक at par discharge of the preference share holder Alpha Limited. समझिएगा, बोला मैं उसे आठ परसेंट प्रेफरेंस शेयर इशू कर दूंगा, और इशू जो करूंगा वो करूंगा एट पार, लेकिन जो उसका डिस्चार्ज करूंगा ना, मैंने बोला भाई शेयर होल्डर अल्फा लिमिटेड तुम पहले आ जाओ, तुम्हें कितने पैसे देने हैं। तो अल्फा लिमिटेड को जब बुलाया तो उसने बोला जी मेरे एक चार पचास देने हैं, मेरे चार पचास दीजिए। मैंने बोला तुम्हें चार पचास नहीं देंगे, थोड़ा प्रीमियम करके दे देंगे, यानी तुम्हें हम जो रिटर्न करेंगे वो दस परसेंट प्रीमियम पे करेंगे। तो इसका मतलब सर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल जो इसे मिलेगा वो क्या मिलेगा सर, चार लाख पचास हजार पे पैंतालीस हजार रुपए का प्रीमियम हो जाएगा दस परसेंट, तो चार पचास तो देना ही था, प्लस उसे पैंतालीस हजार प्रीमियम भी हो जाएगा दस परसेंट, दैट इज आपका हो जाएगा चार लाख पचानवे हजार। समझ में आई बात आपको? आगे कहता है बस दो बात है, debenture holder Alpha equivalent number, तो डिबेंचर तो कहीं से कहीं हमारा परचेज कंसिडरेशन का पार्ट नहीं होता, तो दो ही बातें हैं यहाँ पे, और पैसा वैसा लेन देन कर नहीं रहा है ऐसा, यहाँ पे कैश होता तो कैश को भी ले लिया जाता, बट सवाल के अंदर कहीं कैश के बारे में बोला नहीं गया है। पहले ये देखो समझ में आया, पीसी निकल जाएगा तो निकाल लेते हैं। चलिए पीसी निकालिए, दस और चार पंद्रह लाख पैंतालीस हजार का पीसी आ गया। समझे बात, यहां तक किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी? ठीक है, जर्नल एंट्री पे आ जाए, पहला काम डन। अब आ जाइए जर्नल। जर्नल में पहली जर्नल एंट्री मैंने क्या सिखाया था, बिजनेस परचेज टू लिक्विडेटर, ठीक है ना, बिजनेस परचेज टू लिक्विडेटर। तो फर्स्ट जर्नल एंट्री करने जा रहा हूं मैं, बिजनेस परचेज account debit. यहां कंपनी का नाम भी लिख सकते हो, Alpha limited business purchase to liquidator, liquidator account. और इसके अंदर किससे एंट्री करते थे हम, अमाउंट क्या इस्तेमाल करते थे, पीसी इस्तेमाल करते थे। That is PC कितना है, पंद्रह पैंतालीस, पंद्रह पैंतालीस, ठीक है सर। दूसरी एंट्री क्या होता था, उसके एसेट्स वेसेट्स ले लो सब, खाली कर दो इस कंपनी को, एसेट्स वेसेट्स सब निकाल लो, लाइबिलिटी वाइबिलिटी। लेकिन हमें समझना पड़ेगा भाई साहब कि इसके एसेट्स को किस वैल्यू पे बोल रहा है लेने को या देने को, वो सवाल बताएगा आपको। तो एक बार हम पढ़ लेते हैं। डिबेंचर होल्डर को तो डिस्चार्ज करेंगे तो इसका तो कोई रोल ही नहीं है, सारे डिबेंचर ले लेंगे। Sundry debtor of Alpha limited include पच्चीस हजार being due from Alpha limited, मतलब कहता है जो अल्फा लिमिटेड के डेटर पच्चीस हजार रुपए है वही अल्फा लिमिटेड के क्रेडिटर भी है, मतलब कॉमन डेट वाली बात आ गई है यहाँ पे। अभी कहता है bills payable of Alpha limited include सात हजार रुपए, bills accepted in favour of Beta limited but the bills receivable Beta limited पांच हजार only being to the amount bills due on Alpha limited. यानी सर यहाँ पे बात आ गई बिल्स पेबल और बिल्स रिसीवेबल की। तो कहता है कि बिल्स पेबल सात का था, उसमें जुड़ा हुआ था और उसमें पांच का जुड़ा हुआ था, तो जो सेटलमेंट की बात आएगी सर वो सर लोअर अमाउंट आएगा जो कि पांच हजार का है। तो इसका भी हमारे जर्नल एंट्री से बाद में करेंगे बायर के बुक्स में, अभी तो एक्वायरिंग में तो कोई काम नहीं है। कहता है stock of Beta limited include thirty thousand worth goods purchase from Alpha limited और which was the made profit पच्चीस परसेंट। अभी करा था हमने, यानी जो आपस में सामान खरीदे गए हैं एक दूसरे को ही प्रॉफिट पे बेच लिया गया है, कितना कितना बेचा है वो देख लेंगे। कहता है स्टेचुरी रिजर्व जो भी हो उसे मेंटेन कर दीजिए, जो triple A amalgamation adjustment account debit to statutory reserve बोला था, तो सवाल में देखेंगे स्टेचुरी रिजर्व हमें गिवन है, ठीक है। यानी सर इसमें सवाल में बात की बातें बताई गई है, तो इसका मतलब इसके सारे के सारे एसेट्स नॉर्मल वैल्यू पे खरीदे जाने चाहिए और सारे लाइबिलिटी नॉर्मल वैल्यू पे खरीदे जाने चाहिए, और इन दोनों तीनों के एक एडजस्टमेंट एंट्री मार देंगे जिससे कि अकाउंट हमारा क्लियर हो जाएगा। तो हम सारे एसेट्स को ले लेते हैं। पहले क्या लेंगे भैया, गुडविल अकाउंट डेबिट, फिर क्या लेंगे भाई साहब, कितने का लेंगे गुडविल। अब गुडविल के बाद प्रेमिसेस, प्रेमिसेस कितना लेंगे बताते जाइएगा अमाउंट, और सही सही अमाउंट बताइएगा। प्लांट एंड मशीनरी कितने, सर चार लाख अस्सी हजार। कंप्यूटर एक लाख बीस हजार। स्टॉक account debit कितने? स्टॉक के बाद और क्या है? डेटर कितने? एक लाख सर एक दस। डेटर के बाद बी आर कितने? तीस हजार। बैंक बारह हजार। और बस चलो इसको थोड़ा ऊपर करते हैं। एसेट्स तो ले लिया, लाइबिलिटी ले लेते हैं, थोड़ा इसे स्मॉल कर दिया जाए, इसे क्लीन कर देंगे, जब दोबारा करेंगे तो समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलिए सर अब टू टू डिबेंचर परसेंटेज लिखना है, मैं लिखना भूल गया कितने थे, टेन परसेंट। पहले देखते हैं, ये तो नहीं लिया जाएगा, ये भी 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 नहीं लिया जाएगा, ये लिया जाएगा, लेकिन हम सबसे लास्ट में कर लेंगे। अब पहले डिबेंचर लेंगे, दैट इज डेढ़ लाख। क्रेडिटर पिछहत्तर हजार, बिल्स पेबल पच्चीस हजार। ठीक है, ठीक ठाक चल रहा है। और लास्ट में कर देंगे टू पीसी। अब आपका काम फटाफट से बता दीजिए डिफरेंस कहाँ है, जल्दी बताइए डिफरेंस कहाँ है। बैलेंस शीट में इक्विटी शेयर का कुछ नहीं करना, वो जब हम नई बैलेंस शीट बनाएंगे तो पता चलेगा क्या आ रहा है, बताइए। एक लाख तिरपन डेबिट क्रेडिट सर साठ हजार छः पचास चार अस्सी एक बीस एक अस्सी एक अस्सी सोलह बयालीस आ रहा है।
सर एक लाख तिरपन हजार डेबिट साइड में कमी पड़ रही है, तो क्या बोले इसको, क्या नाम दें बताओ, इस बैलेंस को क्या बोले? पहले से गुडविल, एक और गुडविल, गुडविल ही चलो लिख देते हैं। वैसे आप मर्ज करके इसको लिख सकते हो, ठीक है ना, सही से एक बार आप भी, क्या पता क्रेडिट, क्रेडिट में तो आएगा नहीं, दोनों चीजें होंगी नहीं। चलिए सर दूसरी एंट्री में बताइए डाउट। बच्चों ने बताया एक तिरपन गुडविल, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। आप इस गुडविल को मर्ज करके भी लिख सकते हैं, एक तिरपन और साठ जो कि हमारा बन जाता है दो लाख, आ, तेरह हजार रुपये, उसे आप लिख सकते हो ऐसे, बाकी अलग अलग लिख दोगे कोई बुराई नहीं है। अगली एंट्री क्या होगी बताइए, अगली एंट्री बताइए। हम क्या करेंगे, उसके पीसी को डिस्चार्ज, पीसी को डिस्चार्ज करेंगे ना, तीन ही एंट्री, तीन चार एंट्री है वो भी याद नहीं है बताओ। अगले पेज पे कर ले गुडविल को, आ, पीसी को डिस्चार्ज। आ, चलो आ जाओ भाई साहब, पीसी को डिस्चार्ज किया जाए। पीसी को डिस्चार्ज करेंगे कैसे, लिक्विडेटर अकाउंट डेबिट है ना, और टू क्या क्या दिया उसको, इक्विटी शेयर कैपिटल और टू प्रेफरेंस शेयर कैपिटल और टू सिक्योरिटी प्रीमियम। अब इक्विटी शेयर कैपिटल अगर ध्यान से देखो ना तो भाई साहब दस हजार दिए हैं और गुणा में सौ, तो दस हजार इंटू में सौ, पहले लिक्विडेटर तो लिख ले पंद्रह लाख, दस हजार इंटू में सौ दस लाख। अब प्रेफरेंस शेयर को देखो फर्क है, बच्चे बोलेंगे सर इसका भी तो प्रीमियम होगा, नहीं भाई साहब प्रेफरेंस शेयर मैंने प्रीमियम पे दिया ही नहीं है, प्रेफरेंस शेयर मैंने प्रीमियम पे लिया है। देखिए इशू कर दिया प्रेफरेंस शेयर ईच एट, समझते हैं इस एट पार का मतलब, मैंने जो दिया है वो एट पार दिया है, और बदले में डिस्चार्ज मतलब मैं आपको दूँगा आपके प्रेफरेंस शेयर होल्डर को दस परसेंट प्रीमियम, यानी आपसे एक्स्ट्रा लिया है, तो मेरे प्रीमियम पे तो कुछ बेचा ही नहीं है, तो जब प्रीमियम पे नहीं बेचा तो प्रेफरेंस शेयर कितना आएगा बताओ मुझे, यहाँ पे बताओ प्रेफरेंस शेयर में कितना आएगा, चार लाख, ये यहां से आया। आप सिंपल सी बात समझिए, इस कंपनी ने इसको प्रेफरेंस शेयर दिए कि नहीं दिए? कितने रुपए के दिए? बोल रहे भाई चार पचानवे के दिए। अगर ये कंपनी इसको चार पचास का देता तो पीसी भी यही रहता ना। दिमाग लगाओ थोड़ा सा, बस डीपली सोचना है। इस कंपनी ने बोला भाई तेरे प्रेफरेंस शेयर होल्डर को मैं पेमेंट करूंगा, बुला ले। मैंने, इसने बोला मेरा प्रेफरेंस शेयर ये है, बोला ठीक है दस परसेंट एक्स्ट्रा करके पे करके खत्म करते हैं। तो अब इशू कौन कर रहा है शेयर? ये कर रहा है ना इशू, बीटा लिमिटेड कर रहा है। तो बीटा लिमिटेड उसको चार पचास ही दे दे तो क्या एक्स्ट्रा दिया उसको? कितना देगा? चार लाख पिचानवे। समझे बात आप? देख लो। हाँ बैलेंस शीट में तो मर्ज करके शो करेंगे, अभी देख लो। यहां तक समझ में आ रही है बात आपको? और सिक्योरिटी प्रीमियम में ऐसे था भाई इधर आ तू, तेरे को दस हजार शेयर दे रहे हैं, ये कहता है तेरे को दस हजार शेयर दे रहे हैं, फेस वैल्यू ये है, और उस पर मैं प्रीमियम भी लूंगा तुझसे। क्या प्रेफरेंस शेयर में ऐसे बोला कि उस पर मैं प्रीमियम लूंगा? प्रेफरेंस शेयर पे बोल रहा है मैं प्रीमियम दूंगा। दोनों वर्ड में बहुत फर्क है। जब मैं प्रीमियम लूंगा तेरे से तो मैं सिक्योरिटी प्रीमियम की एंट्री करूंगा, क्योंकि आप शेयर कैपिटल में याद करो सिक्योरिटी प्रीमियम क्रेडिट तब होता था जब प्रीमियम लिया जाता था, ठीक है ना। तो अब सिक्योरिटी प्रीमियम में बता सकते हो कितना अमाउंट आएगा? कितने? पचास हजार। डिफरेंस तो नहीं ले लिया ना? ये आया है साहब ऐसे पांच रुपए का प्रीमियम इक्विटी शेयर वाला, ये सर ऐसे आया है सौ रुपए, और ये सर ऐसे आया है उनचास सौ पचास गुना में सौ करके इसको दिया गया, ठीक है। बताइए कोई दिक्कत? मैंने उसके सारे एसेट्स ले लिए, मैंने उसके सारे लाइबिलिटी ले लिए और सारी एंट्री भी कर दिया। अब बाद में हमें क्या पता चला, एडजस्टमेंट में क्या कहता है कि भाई तूने एसेट्स तो ले लिए, अब सुन ले मेरी बात, उसका जो डिबेंचर होल्डर है उसको ले लिया तूने, ठीक है, अब इसे सेम डिबेंचर अपनी कंपनी का दे दे इसको। तो हम क्या करेंगे भाई, मेरी कंपनी का डिबेंचर दे देंगे। तो अब एक एंट्री करना पड़ेगा, ये जो डिबेंचर अभी मेरे पास है वो अभी उसकी कंपनी का है मेरे पास, जो कि इस एंट्री के अंदर दिख रहा है। ये डिबेंचर किसकी कंपनी का है? सामने वाली कंपनी का, मतलब कि सेलर कंपनी का है ये। और सेलर कंपनी से अमाउंट उठा के लिखा है, देखो आप कहां से अमाउंट उठाया आपने, सेलर कंपनी से अमाउंट लिखा है। उस बेचारे के तो चौरासी हजार ही है। तो अब आ जाते हैं, चलो तो एंट्री क्या करेंगे भाई साहब, सेलर कंपनी का डिबेंचर मेरा बन गया तो उसको खत्म करो। तो सेलर कंपनी कौन था हमारा, अल्फा लिमिटेड। तो ए लिमिटेड का डिबेंचर account debit, कितने का? डेढ़ लाख। और इसे दे दो कौन सा लिमिटेड का डिबेंचर, बी लिमिटेड का, बीटा लिमिटेड है, या सिर्फ डिबेंचर भी लिखोगे तो चलेगा, एग्जामिनर समझ जाएगा, और उसे बीइंग में लिख दोगे कि इसने डिबेंचर ऐसे डिस्चार्ज किया है। अब कोई बच्चा ये ना सोचे बीइंग कैसे लिखेंगे, भाई बीइंग तो आप, आप लिख ही सकते हो, है ना, इतने का तो बीइंग लग, पिछली क्लास में लिखवा दिया था, अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हैं, नहीं भी लिख सकते, इसका लिखवा चुका हूं और इसका भी नहीं लिखवाया तो लिखवा देता हूं। Being debenture discharge by Beta limited, बस सिंपल, ठीक है ना। अब आगे कहानी देखते हैं क्या कहता है। चलो भाई साहब, मतलब ये भी डन कर दिया, ये भी डन कर दिया, ये भी डन हो गया और ये भी डन हो गया। अब आ जाते हैं, कहता है डेटर ऑफ अल्फा लिमिटेड, यानी इसका जो डेटर है जो हमने लिया है, इंक्लूड पच्चीस हजार being amount due from Alpha limited, और इसका जो क्रेडिटर है ड्यू फ्रॉम अल्फा लिमिटेड, यानी अल्फा लिमिटेड का जो क्रेडिटर दिख रहा है पच्चीस है यहां, तो पचहत्तर कैसे दिख रहा है आपको? हाँ बीटा ले रहे हैं। कहता है sundry debtor of Alpha limited, तो भाई साहब अल्फा लिमिटेड का जो डेटर होगा, कहां गया डेटर, इस डेटर के अंदर लेना पैसे इसे तो बीटा से ही होगा, तो बीटा का तो क्रेडिटर होगा ना। आप ऐसे सोचो ना, मैंने कहा कि मेरा जो डेटर है, मैं सेलर कंपनी हूं, मेरा जो डेटर है वो कौन है? कहता है डेटर ऑफ अल्फा लिमिटेड और being amount due from Alpha limited, यानी सेम कॉमन है। इसका जो डेटर होगा, इस ये वाली कंपनी तो क्रेडिटर बोलेगा ना, क्या ये खुद में बोल देगा मेरा डेटर और मेरी कंपनी में मैं खुद क्रेडिटर हूं? ऐसा तो नहीं होगा, दूसरी कंपनी में होगा। अब यहां पे पच्चीस हजार की बात बोली गई है, लेकिन सर यहां अमाउंट एक दस एक बीस है। भाई एक दस एक ही से थोड़ी खरीद बिक्री कर रहा होगा, ये तो टोटल अमाउंट है, लेकिन इसमें रिफ्लेक्शन अमाउंट कितना जा रहा होगा सिर्फ, तो हमें क्या करना होगा, डेटर को खत्म। अब देखो सिंपल सी बात है, हम अपने क्रेडिटर को खत्म करेंगे डेबिट करके, और जो डेटर हमने खरीद लिया है उसको भी खत्म करेंगे। तो एक जर्नल एंट्री करना होगा, बहुत सिंपल सा, क्रेडिटर, क्रेडिटर अकाउंट और टू डेटर अकाउंट, कितने रुपए? ये जब बैलेंस शीट बनाऊंगा ना तब देखना इसका इंपैक्ट वहां दिखेगा आपको। बीइंग कॉमन डेप्ट रुपीज पच्चीस हजार। अगले पॉइंट पे चले। अब बिल्स पेबल की बात कहता है, कहता है bills payable of Alpha limited, यानी अल्फा लिमिटेड का जो बिल्स पेबल है इसमें सात हजार रुपए जुड़ा हुआ है, being amount bills receivable in favour of Beta limited. इसमें सात हजार रुपए बिल्स रिसीवेबल, यानी जो इसका बिल्स रिसीवेबल है कहां गया, आइए रहा बीटा लिमिटेड, इंक्लूड पांच हजार only being amount bills due from Alpha limited, जिसमें सिर्फ पांच हजार ही जुड़ा हुआ है। यानी लेना देना देखा जाए तो दोनों में से अमाउंट जो which ever is lower होगा उसे एडजस्टमेंट करेंगे। सिंपल सी बात याद रखना, दोनों में से अमाउंट क्या कम है, तो हम पांच हजार अपना क्रेडिटर यानी बीपी कम करने वाले हैं और पांच हजार हम अपना बीआर भी कम करने वाले हैं, क्योंकि उसका भी बीआर अब तो अपना ही हो गया और सारी चीजें तो अब मेरा ही है अब, क्योंकि ये जनरल एंट्री करने का मतलब सब कुछ मेरा है, अब तेरा कुछ बचा ही नहीं। लेकिन जो गलती से तेरा ओवर वैल्यू पे ले लिया या हमारे बीच में कोई ऐसा ट्रांजैक्शन था, वो बाद में ढूंढ ढूंढ के एक एंट्री करके उसको एडजस्टमेंट कर देंगे। तो यहां पे देखा जाए तो सात और पांच में डिफरेंस क्या है हमारा, पा-, दोनों में से लोअर क्या है पांच, तो पांच हजार रुपए से एक एंट्री कर देंगे। भैया बीपी को खत्म कर दो, BP account debit, BP account debit to BR. हमेशा क्रेडिटर खत्म होगा और डेटर भी खत्म होगा, कभी ऐसा तो नहीं हो सकता क्रेडिटर भी बढ़ जाए और डेटर, ऐसा तो होगा नहीं कभी भी। हमेशा क्रेडिटर भी खत्म होगा और डेटर भी खत्म होगा। तो डेटर खत्म करने के लिए या बीआर खत्म करने के लिए हम ये करेंगे। चलिए साहब क्या लिखें, being, being common BR and BP, या आपका जो लाइन लिख रखा था वो लाइन भी लिख सकते हो पूरा। चलिए सर ये क्या कहता है, कहता है स्टॉक ऑफ बीटा लिमिटेड। साहब बीटा लिमिटेड का स्टॉक ढूंढो, स्टॉक ये है, इंक्लूड पांच हजार ओनली बीइंग अमाउंट, नहीं कहां गया, तीस हजार रुपए इसके स्टॉक में जुड़ा हुआ है goods purchase from Alpha limited, जिसको खरीदा किसने था, इसने खरीदा था अल्फा लिमिटेड से खरीदा था। अब अल्फा लिमिटेड से जो खरीदा था और which Alpha limited made profit पच्चीस परसेंट, अल्फा लिमिटेड ने पच्चीस परसेंट किसके ऊपर कमाया था, कॉस्ट के ऊपर। अब भाई साहब जब हमने इसका अब बात करते हैं, फिर से मैं इसको एक बार फिर से क्लीन कर देता हूं ताकि फिर से एक बार साफ साफ दिखे, क्योंकि बीच में बहुत सारा हौच पौच होने के बाद समझ में थोड़ा कम आता है। फिर से देखिए, कहता है स्टॉक ऑफ बीटा लिमिटेड, भाई साहब स्टॉक ऑफ बीटा लिमिटेड जो इंक्लूड था तीस हजार, इस स्टॉक की सबकी बात नहीं कर रहा, इसमें से मात्र तीस हजार की जो कि गड़बड़ी चल रही है। Worth goods purchase from Alpha Limited, जो कि खरीदा गया था किससे, अल्फा लिमिटेड। या भाई ये तू सामान बेच रहा है इसको, जो अल्फा लिमिटेड है सामान बेच रहा है बीटा लिमिटेड। अब which Alpha Limited made profit पच्चीस परसेंट, और अल्फा लिमिटेड ने क्या करा, इसको पच्चीस परसेंट कमा के बेचा। यानी भाई तू इसको बेच तो रहा है और सामान जो बेचा तूने इस पे कमाई कितनी कर ली है और किस पे किया है, और ये कॉस्ट किसके लिए, इस पे भी हम आएंगे बाद में, एक और मैं क्लास लगाऊंगा इस पे। और कॉस्ट पच्चीस परसेंट, तो इसका मतलब मुझे ये पता करना पड़ेगा जो मैंने इसको ये तीस हजार रुपए का सामान बेचा है और ये एक्चुअल था कितने का, क्योंकि ये कॉस्ट नहीं रहा, ये क्या हो गया है, क्योंकि जब ये तीस हजार इसके स्टॉक में जुड़ गया, जब ये तीस हजार इसके स्टॉक में जुड़ गया होगा तो ऑब्वियस सी बात है सेलिंग प्राइस पे जुड़ा होगा, ठीक है। तो यानी सर प्रॉफिट कितना परसेंट है यहाँ पे, पच्चीस परसेंट ऑन कॉस्ट। तो हम निकालें अगर पच्चीस परसेंट ऑन कॉस्ट कहता है, तो मैंने अभी बताया था क्योंकि ये सेलिंग प्राइस है तो एक फॉर्मूला लगा लीजिए, या बहुत सारे तरीके होते हैं इसके निकालने के, मैं सिंपल सी बात है फॉर्मूला लगा के बता देता हूँ कैसे निकालेंगे। Sales is equal to, sales is equal to cost plus profit. Sales दे रखा है साहब, कॉस्ट पता है नहीं हमें, और पच्चीस परसेंट एक्स बाई फोर, तो एक्स की वैल्यू निकाले हुए तो क्या आएगा, चौबीस हजार। अगर मैं आपसे पूछूं भैया प्रॉफिट कितना आया, ठीक है, डायरेक्टली हम बोल सकते थे कि बीस परसेंट निकाल लीजिए आप इस पे, क्योंकि कॉस्ट के ऊपर पच्चीस परसेंट, सेल्स पे कितना बनता है बीस, वही मैंने करा है। तो हमारा प्रॉफिट यानी स्टॉक के अंदर गड़बड़ी कितने की है सर, स्टॉक के अंदर गड़बड़ी सिर्फ छह हजार की है, जो कि हमें हटाना है, एलिमिनेट करना है। तो जब हम छह हजार के स्टॉक को हटाएंगे तो अगेन हम उसके स्टॉक को महंगा खरीदेंगे, तो हम क्या करेंगे, एंट्री अभी बताया था, बताओ, goodwill account debit, goodwill account और टू स्टॉक को कम कर दिया जाए, क्योंकि स्टॉक तो अब वो मेरा ही है ना, स्टॉक तो किसका है अब वो, देखिए यहाँ बताया था गुडविल टू स्टॉक, बस खत्म। स्टैट्यूटरी रिजर्व को और बनाना है तो इसके लिए तो सिंपल सी एंट्री है, amalgamation adjustment account debit to statutory reserve. Sir कितना है इसका स्टैट्यूटरी रिजर्व देख लो, हमें किसका स्टैट्यूटरी रिजर्व दिखना है, सेलर कंपनी का। सेलर कौन है, ये है, तो सत्ताईस हजार। अब बनेगी इसकी बैलेंस शीट। पहले बताइए यहां तक कोई समस्या? अब बनाएंगे बैलेंस शीट। चौबीस हजार, छह हजार, सर बुक में बीटा लिमिटेड है अल्फा पहले, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, पता नहीं क्या बोल रहे हैं बुक में beta limited. Sir last entry, अगर लास्ट क्लास लियो तो ये ऐसे रिजर्व बताए थे जो कि जैसे कि मैंने बताया था कि हमें कंपनी को खरीदते टाइम पे गवर्नमेंट या फिर ऐसे कुछ नॉर्म्स होते हैं रिजर्व जो कैरी फॉरवर्ड करने ही पड़ते हैं, उस रिजर्व के अंदर छेड़खानी नहीं किया जा सकता। तो उस सिचुएशन में एक एंट्री हम ये कर देते हैं, amalgamation adjustment account to statutory. क्या क्या हो सकता है, एक्सपोर्ट रिजर्व हो सकता है या फिर स्टैट्यूटरी रिजर्व। सवाल खुद ही कह देगा कि इस रिजर्व को आगे कैरी फॉरवर्ड करिए तो ये करेंगे। ये कहाँ जाएगा, हमारे जो मैंने जो कंपनी खरीदा है बीटा लिमिटेड ने, उसके ये रिजर्व एंड सरप्लस के अंदर जुड़ जाएगा और यहाँ पे नॉन करंट एसेट्स के अंदर अलग से शो कर दिया जाएगा। बैलेंस शीट बनाए, और अगर मैं बैलेंस शीट की बात करूं सर, नोट्स अकाउंट्स बना, कार्तिकेय मैंने एक पूरा वीडियो डाला है आपके फोल्डर में कि नोट्स अकाउंट्स कैसे बनाते हैं फाइनल अकाउंट का, बैलेंस शीट का, तो उसे आप जाके मैंने कहा था वो जरूर देखिए, सिर्फ बैलेंस शीट का फॉर्मेट है, नहीं अगर वो देखेंगे तो हर चैप्टर में आने वाले में दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। चलिए बैलेंस शीट बनाते हैं।
नोट अमाउंट। तो सर मुझे तो याद ही हो गया क्वेश्चन करते करते। तो सबसे पहला पार्ट है हमारा इक्विटी एंड लाइबिलिटी, उसके बाद अंदर आएगा हमारा first part share holder fund, इसमें A part share capital, B part reserve and surplus. थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं। इसके बाद नंबर दो, क्योंकि डिबेंचर भी है इसलिए लिखेंगे नॉन करंट लाइबिलिटी, इसके अंदर ए पार्ट आ जाएगा लॉन्ग टर्म बोरोइंग, नंबर तीन पार्ट करंट लाइबिलिटी, इसके अंदर ए पार्ट आ जाएगा ट्रेड, सिर्फ एक ही चीज था हमारा, एक ही पॉइंट था ट्रेड पेबल। देन क्या आ जाएगा हमारा टोटल। नोट नंबर हम बाद में दे देंगे। चलिए इसके बाद हमारा सेकंड पार्ट आने वाला है एसेट्स। इसका भी फॉर्मेट चेंज हो गया, अभी आप पुराना ही फॉर्मेट पढ़ रहे हो, नया फॉर्मेट में एसेट्स ऊपर जा चुका है। अब इसके बाद पेपर एग्जाम में यही है, एग्जाम में यही है, एग्जाम वाला ही करा रहा हूं मैं, बाकी आप आगे जब जाओगे तो फिर फॉर्मेट थोड़ा बदल गया है। एग्जाम में यही करना है, एग्जाम का मत टेंशन ले। पहला आ जाएगा A part non current asset, इसके अंदर ए पार्ट आएगा फिक्स एसेट्स, इसमें रोमन में वन आ जाएगा पी पी ई, रोमन में टू आ जाएगा इंटेंजिबल क्योंकि मैंने अभी जितने सवाल किए हैं करते करते मुझे समझाते समझाते याद हो गई कि क्या है और क्या नहीं है, तो इसी हिसाब से मैं बनाता जा रहा हूँ। आपको सामने बैलेंस शीट रख के बनाना पड़ेगा ये। इसके बाद सेकंड पॉइंट आ जाएगा non current, other non current asset, other non current assets. इसके बाद तीसरा पॉइंट आएगा करंट एसेट्स। करंट एसेट्स में इन्वेंट्री भी था तो ए पॉइंट। इसके बाद क्या था हमारा, ट्रेड रिसीवेबल। इसके बाद क्या था हमारा, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। चलिए नोटिंग कर देते हैं हम इसको नोट नंबर वन देंगे क्योंकि यहाँ है, इसको नोट नंबर दो देंगे, इसको नोट नंबर थ्री देंगे, इसको नोट नंबर चार देंगे, इसको नोट नंबर पाँच देंगे, थोड़ा नीचे आएगा, इसको नोट पाँच देंगे, इसको नोट छः देंगे, ये तो डायरेक्ट लिख देंगे, इसको नोट सात देंगे, इसको नोट आठ देंगे, इसको नोट नौ देंगे। थोड़ा हाईलाइट कर देते हैं इसको। यहाँ पे दो नहीं आएगा भाई साहब, यहाँ बी आएगा, ठीक है। अब नोट नंबर वन, और ये बहुत सिंपल हो जाएगा आपके लिए। करना क्या है, जो आपने अब इसको करने का एक ही तरीका है, हमारा बैलेंस शीट और हमारा जर्नल एंट्री। मतलब सर जब हम इसको करेंगे, नोट वगैरह बनाएंगे, बैलेंस शीट बनाएंगे, तो अपनी बैलेंस शीट को सिर्फ देखना है और अपनी जर्नल एंट्री को ही देखना है। ये नहीं कि आप अब जो अगर मैं बात करूं ना, तो इस कंपनी की बैलेंस शीट की अगर मैं बात करता हूं, कौन सी कंपनी की बात कर रहे हो सर? इस कंपनी की बैलेंस शीट की बात कर रहा हूं मैं, कौन सा ये, इसकी बैलेंस शीट को तो देखना भी नहीं है, जो सेलर कंपनी है इसके बैलेंस शीट को नहीं देखना। क्यों नहीं देखना सर? क्योंकि इसके एडजस्टमेंट तो लगा ही चुके हैं हम सारी। तो जब हम काम करेंगे तो वेरी सिंपल सा आपको पॉइंट याद रखना है कि क्या करना है हमें सर, हमें इसके ये वाला अमाउंट देखना है बीटा का, और ये, और ये वाला अमाउंट हमें। अब मैं शेयर कैपिटल से स्टार्ट करता हूं, तो शेयर कैपिटल सबसे पहले प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है, इक्विटी भी है, तो पहले ये इक्विटी उठाऊंगा बारह लाख, बारह लाख का इक्विटी शेयर कैपिटल लूंगा। नोट नंबर वन, अरे नोट नंबर वन, क्या नोट नंबर वन है हमारा? शेयर कैपिटल। सबसे पहले इक्विटी शेयर कैपिटल, और ये किसका, बीटा लिख रहा हूं, बीटा बायर हो गया बीटा, और अल्फा लिख दूंगा, ठीक है। तो बीटा लिमिटेड का कितने का था? आप इसको थोड़ा सजाने के लिए क्या लिख सकते हैं, बुक में लिखा हुआ होगा वैसे ही करना है कि at the rate hundred rupees each number of shares, ये कर सकते हैं जैसा कि पहले फॉर्मेट में करा हुआ है, ठीक है ना। कब मैंने एक अलग से फोल्डर में भी डाल दिया है वो। और फिर इक्विटी शेयर और भी हमने इशू किए, जो हमने किसको दिए, अल्फा लिमिटेड को बोले थे ना, ले भाई तू शेयर ले जा, कितने शेयर दिए थे, दस हजार, दैट इज याद आया तो सर ये बाईस लाख। आ जाइए प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, तो मेरे बीटा लिमिटेड के भी पहले से कुछ प्रेफरेंस शेयर कैपिटल थे, तो कितने थे बीटा लिमिटेड के प्रेफरेंस शेयर कैपिटल? छह लाख, और मैंने दिए भी हैं, कितने दिए थे, चार पिचानवे, तो छह लाख। और सर मैंने दिए भी हैं प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, इशू भी किए हैं, कितने, फोर नाइन्टी फाइव। ये कित सिक्योरिटी प्रीमियम तो सिक्योरिटी प्रीमियम में जाएगा ना, अरे वो तो सिक्योरिटी प्रीमियम सामने वाले को दे रहे थे, हमारा थोड़ी है। अब आ जाओ रिजर्व एंड सरप्लस, नोट नंबर टू, सबसे पहले उठा लेते हैं हम क्या अपना जनरल रिजर्व, जनरल रिजर्व देख लो भाई। जनरल रिजर्व कितना अपना, इसका नहीं अपना अस्सी हजार general reserve, profit and loss बासठ हजार। जनरल रिजर्व ये किसका है हमारा, बायर का ले रहा हूं मैं, अस्सी हजार, प्रॉफिट एंड लॉस सिक्सटी टू, और क्या है, और है हमारा अड़तालीस हजार स्टेचुरी रिजर्व, रिजर्व फोर्टी एट थाउजेंड है ना, और हमारा वाला भी जुड़ जाएगा इसमें, प्लस सेलर कंपनी का भी जो था सत्ताईस हजार, ठीक है ना, जो था सत्ताईस हजार इस एंट्री के हिसाब से देखा जाए, और यहां पे दे रखा था आपको। चलिए सर ये डन हो गया, ये डन हो गया, ये डन हो गया, जनरल हो गया, पी एंड एल हो गया, स्टेचुरी रिजर्व हो गया। अब डिबेंचर वगैरह ले लें, ये तो नोट नंबर अगले चला जाएगा, क्रेडिटर बिल्स पेबल लग रहा है, देखो कितना आसान बैलेंस शीट है ये तो। इन सभी को टोटल करके यहाँ दिखा देंगे। हाँ इधर एक चीज रह गया हमारा सर, सिक्योरिटी प्रीमियम भी रह गया यहाँ पे, जो कि पचास हजार हमने इशू के टाइम पे कमाए थे, वो तो रह ही गया। कहाँ पे दस नाइन्टी फाइव आएगा? अच्छा दस लाख पचानवे हजार, ओ अच्छा ठीक है, वो बाद में देखेंगे ना टोटल। अच्छा बढ़ गया ये काट के दस लाख पचानवे हजार, ठीक है, बाद में टोटलिंग का प्रोसेस एक बार ही कर लेंगे। चलिए सर आगे देखते हैं, नोट नंबर थ्री किसके लिए है sir? Long term borrowing, three number note. अब डिबेंचर ये पहले हम ले लेते हैं बायर कंपनी का बीटा लिमिटेड का। तो डिबेंचर देखो बीटा लिमिटेड का कितना है, एक पचास, अच्छा एटी फोर, और उसको हमने एक पचास दे दिया। कैसे पता चला एक पचास दिया? इस जनरल एंट्री को देखिए, एक पचास और आ गया, तो एटी फोर और तो पहले 84 था और फिर मैंने इशू कर दिए और एक लाख, ठीक है। नोट नंबर चार, ट्रेड, ट्रेड पेबल। सबसे पहले क्रेडिटर ये लेंगे बीटा लिमिटेड और क्रेडिटर किसका, अल्फा लिमिटेड का, यानी सेलर कंपनी का। बिल्स पेबल ये ले लेंगे बीटा लिमिटेड बायर का और बिल्स पेबल ये अल्फा लिमिटेड का, ठीक है। तो सबसे पहले क्रेडिटर और डेटर को देख लिया जाए। ये थोड़ा सा गैप बना देते हैं इसमें, अभी पता चलेगा। तो देखिए अगर बात करें क्रेडिटर तो पिछहत्तर और एक बीस, एक बीस और सेवेंटी फाइव है ना, एक बीस और सेवेंटी फाइव। और जनरल एंट्री में देखोगे तो एक जगह क्रेडिटर को कम किया है हमने, कितना, तो पच्चीस हमें माइनस कर देना चाहिए यहाँ, लेस कॉमन पच्चीस, ठीक है, समझे बात। अब बीपी पे आ जाते हैं। सर बीपी के अंदर देखा जाए तो क्या है हमारा, पैंतीस और पच्चीस, पैंतीस और पच्चीस, इसका पैंतीस, इसका पच्चीस, और यहां से भी लेस हो जाएगा क्योंकि कॉमन बीपी भी था। कितने का, पांच हजार। टोटलिंग का प्रोसेस हम देख लेंगे बाद में, ठीक है। नोट नंबर चार कंप्लीट। नोट नंबर पांच पे आ जाते हैं, ये थोड़ा बड़ा बन जाएगा। पीपीई, पीपीई क्या क्या है हमारे पास, प्राइमिसेस है, प्राइमिसेस लिया था मैंने, हाँ प्राइमिसेस है, प्लांट एंड मशीनरी है, कंप्यूटर है, तीन चीजें हैं, प्राइमिसेस, प्लांट एंड मशीनरी और कंप्यूटर। और कुछ है क्या? नहीं है। अमाउंट सेम थोड़ी है, मतलब कि चेंज नहीं हुआ।
Premises, plant and machinery, मेरे पास जगह नहीं है तो मैं यहाँ दोनों ऐड करके दिखा दूंगा, ठीक है ना। कितने का है हमारा प्रेमिसेस की बात करें, सात और साढ़े छः, सात और साढ़े छः। अब देखो मैं ऐसा, मैं यहां से डिजिट उठा रहा हूं, लेकिन सर बोलोगे आपने तो मना किया था, मैं ये वाला डिजिट नहीं देख रहा, सात और साढ़े छः, ठीक है ना। मैं चेक अपने इससे ही कर रहा हूं, सात लाख और यहां पे कितने हैं साढ़े छः, तो चलिए आ जाइए सात लाख और छः पचास, छः पचास। अब देखा जाए प्लांट एंड मशीनरी छः बीस और इधर चार अस्सी, छः बीस चार अस्सी। कंप्यूटर देखा जाए तो दो लाख और एक बीस, दो लाख और एक बीस, ठीक है। टोटलिंग का प्रोसेस कर लेंगे बाद में अभी। इसके बाद आ जाओ नोट नंबर छह, नोट नंबर छह, इंटेंजिबल एसेट्स। चलिए sir, intangible assets, intangible assets में अगर देखें तो क्या है, एक हमारा गुडविल और एक यहां दोनों गुडविल, तो दो लाख तेरह हजार और एक लाख, तो साहब आएगा हमारा गुडविल किसका, बीटा का एक लाख, और आएगा गुडविल कितने, हमारा एक लाख तिरपन और पहले से था साठ, that is आ गया हमारा, यहां लाइन नहीं खींचा मैंने, बस फॉर्मेट बना देंगे अभी, रुक जाओ, दो लाख तेरह हजार टोटल, तो इसको ऐसे कर देते हैं, जैसे मर्जी करिए, एक नोट बन गया रेडी, ठीक है। नोट नंबर सात सर, नोट नंबर सात, सात से पहले नॉन करंट एसेट्स में क्या आएगा हमारा सत्ताईस हजार। Sir other non current assets में सत्ताईस हजार क्या आ गया, amalgamation एडजस्टमेंट वाला मैंने बताया था, दो जगह एंट्री जाता है, तो एक वहां गया और एक यहाँ पे आ गया, ठीक है ना। चलिए सर आगे आ जाएं, नोट नंबर सात इन्वेंट्री। इन्वेंट्री में देखिए क्या है, स्टॉक बीटा का लेना है और स्टॉक अल्फा का लेना है। तो ध्यान से देखो, स्टॉक अगर बात करें तो ढाई लाख और यहां पे स्टॉक एक अस्सी, ढाई लाख और एक लाख, और कुछ इसमें प्रॉफिट भी जुड़ा हुआ था जिसे लेस कर देंगे, अनरियलाइज प्रॉफिट। जर्नल एंट्री किया था ना टू गुडविल, अरे गुडविल तो रह ही गया, कौन सा रह गया गुडविल बताओ, कौन सा रह गया गुडविल? छह हजार। सर कहाँ से लिया छह हजार, ये कहाँ कहाँ से ले रहे हो अमाउंट भाई साहब? छह हजार ये वाला लिया स्टॉक, और ये वाला गुडविल तो भूल ही गए, एक नया गुडविल और छह हजार का आया था, तो छह हजार का भी मैच नहीं होता हमारा। गुडविल स्टॉक से जो आया हमारा छह हजार, तो दो लाख अठारह हजार। नोट नंबर आठ, ट्रेड रिसीवेबल, ट्रेड रिसीवेबल पहले हम ले लेते हैं डेटर। डेटर किसका, मैं ऐसे ले लेता हूं बीटा का और अल्फा का, ठीक है। फिर नंबर दो ले लूंगा मैं क्रेडिटर, क्रेडिटर कर रहा हूं B R, bills receivable, beta का और अल्फा का। चलिए डेटर एक दो तीन, डेटर की बात करें तो तीन पंद्रह, देखिए तीन पंद्रह, और यहां डेटर देखिए एक दस, तीन पंद्रह और एक दस, तो आ जाइए तीन पंद्रह एक दस। लेकिन इसके अंदर भी कॉमन डेट था तो लेस कर दें। भाई साहब कितने का कॉमन था? डेटर था कॉमन, ये डेटर कम हो रहा था पच्चीस, पांच नहीं पच्चीस, डेटर कम हुआ था ना पच्चीस, तो एक ही जनरल एंट्री का एक ही साइड करके छोड़ दोगे क्या? जनरल एंट्री का रूल तो कहता है भैया दोनों साइड करोगे तभी तो माना जाएगा आपका सही अकाउंटिंग। बी आर और इसके अंदर आएगा, इसके अंदर हो जाएगा लेस कॉमन, यहां पांच हजार था। चलिए अब बी आर की बात करते हैं तो बी आर बीस और तीस, बीस और तीस, और ये माइनस है, कर लेंगे टोटल अभी। अब अगला नोट क्या है? Last cash and cash equivalent, note number आठ, नहीं नो, इसमें बैंक, ये बायर का और सेलर का। एक बात ध्यान रखिएगा, कई बार हम कभी ना कैश को पेमेंट भी करना पड़ जाता है, उसका भी एडजस्टमेंट लगेगा, अगर वैसे इस वाले सवाल में है नहीं तो। चलिए आ जाते हैं, कितने बैंक हैं? चौबीस और बारह, चौबीस बारह, चौबीस बारह कितने होते हैं? अब फटाफट टोटलिंग करिए बस, इन सभी को बॉक्स में डाल देता हूं ताकि आपको थोड़ा अच्छा लगे देखने में। टोटलिंग किससे करें? टोटलिंग इससे करते हैं। इसका बताइए टोटल क्या आया? हाँ, नोट नंबर सिक्स, तीन लाख तेरह और छः उन्नीस, अच्छा उन्नीस, ठीक है।
अच्छा दो दो गड़बड़ी, ठीक है। तीन लाख पंद्रह हजार, एक लाख दस हजार माइनस पच्चीस हजार, नेट चार लाख, और तीस बीस पचास पाँच, तो चार लाख पैंतालीस हजार, ठीक है। इसका एक लाख पच्चीस हजार, एक लाख अस्सी हजार माइनस छः हजार, टू नाइन्टी नाइन, ठीक है। अब सभी नोट को ले जाते हैं, चार पैंतालीस, तीन उन्नीस और दो निन्यानवे और छत्तीस। चलिए नोट नंबर जो नौ था वो क्या था, छत्तीस। आठ जो था वो चार लाख, चार कितना था, आठ नंबर नोट क्या था भाई साहब, आठ नंबर नोट है चार पैंतालीस। सात नंबर नोट क्या था, दो लाख दो निन्यानवे। और छह नंबर नोट था, बाकी तो यही है। पाँच नंबर देखिए, सात लाख, तेरह पचास, ग्यारह लाख, एकदम फटाफट टोटल करो, तीन बीस प्लस ग्यारह लाख और प्लस तेरह पचास, सत्ताईस सत्तर, सत्ताईस सत्तर। चलिए इसको देख लेते हैं, एक बीस पचहत्तर माइनस पच्चीस, एक सत्तर, पैंतीस हज़ार, पच्चीस हज़ार माइनस पाँच हज़ार है, माइनस पाँच हज़ार, पचपन प्लस एक सत्तर, दो पच्चीस, सर दो पच्चीस। क्या है ये, ट्रेड पेबल। आ जाइए, लॉन्ग टर्म बोरोइंग दो चौंतीस, दो चौंतीस। नोट बनने भर की थोड़ी देरी होती है बस। बाईस लाख, बत्तीस लाख पचानवे हजार, बत्तीस लाख पचानवे हजार। हालाँकि बुक्स ऑफ सेलर था बुक में, लेकिन अभी बायर सीखने, सेलर करेंगे। रिजर्व किसका, दो सड़सठ। चलिए बत्तीस लाख पचानवे हजार, दो लाख सड़सठ हजार, दो लाख चौंतीस हजार, दो लाख पच्चीस हजार, चालीस लाख इक्कीस हजार। अब ये भी यही आना चाहिए, सत्ताईस लाख सत्तर हजार, तीन लाख उन्नीस हजार, दो सत्ताईस टू नाइन्टी नाइन, अड़तीस लाख छियानवे हजार। भाई कहाँ कुछ क्या छोड़ दिया हमने नोट में? बैलेंस शीट में चेक करो, debtor waiter B R B P सब फटाफट ले रखा है। स्टैचुरी रिजर्व हम उसका लिया था, भूल गए थे, ले लिया था हमने स्टैचुरी, दोनों का ले लिया था ना। प्रॉफिट एंड लॉस का काम नहीं है, जनरल रिजर्व नहीं काम है, ये नहीं है, ये नहीं है, नहीं है, नहीं है, stock, sundry debtor, bill receivable, bank भी ले लिया। और कुछ रह गया क्या? दोबारा टोटल कर लेते हैं, आप भी करिए टोटल एक बार। बत्तीस पचानवे सड़सठ चालीस इक्कीस, इनके नोट के भी टोटल करना, क्या पता गलत हो गया हो कोई। ये तो बहुत कम आ गया, दो सतहत्तर, इधर ही टोटल ही गलती है। अच्छा सत्ताईस लाख सत्तर हज़ार, तीन लाख उन्नीस हज़ार, सत्ताईस हज़ार, टू नाइन्टी नाइन है, क्या कर रहा हूँ, सत्ताईस लाख सत्तर, अड़तीस छियानवे आ रहा है इधर। जब ऐसा दिक्कत आ जाए तो दोनों का डिफरेंस ले लो, पता चल जाएगा अमाउंट एग्जैक्ट। भाई साहब एक लाख पच्चीस हजार क्या छोड़ा है? इन सब का टोटल चेक करना आप एक बार क्रॉस। नहीं ट्रेड रिसीवेबल में ही शो करो, वो कर रखा है आपकी किताब में, वो मान के चलो एरर ही है। हाँ सर, हमें बीपी और क्रेडिटर दोनों के कौन लिए? दोनों के क्यों लिए? मैंने जनरल एंट्री का लिया है, दोनों का नहीं लिया, उस अपना और जनरल एंट्री का। इन्वेंट्री का टोटल ठीक है, देखना एक बार।
ट्रेड रिसीवेबल कितना है ट्रेड रिसीवेबल? यहाँ गड़बड़ी लग रही है मुझे, नहीं ठीक है। इन्वेंट्री अरे गलत कर दिया, चार चौबीस हो गए, टोटल गलत था ये। लो जी आ गया चार चौबीस और माइनस तीन उन्नीस करेंगे तो वही फर्क आ रहा है एक लाख। नहीं मैंने कहाँ लिख दिया इसको, यहाँ करेंगे ना चार चौबीस इन्वेंट्री में, चौबीस माइनस दो पच्चीस, चलो कर लेते हैं। चार चालीस और ये हो गया मैच। एक बार कंक्लूड कर देते हैं सवाल को। देखिए ये सवाल हमारा अभी सेलर का बुक भी बनाना है इसमें, लेकिन हमने क्या बनाया सिर्फ बायर। हमने दो सवाल कर लिए बायर के बुक के, इंक्लूडिंग एडजस्टमेंट। एडजस्टमेंट एक रियलाइजेशन एक्सपेंस वाला रहता है, बाकी इसमें ज़्यादा एडजस्टमेंट नहीं है। ये चैप्टर मैं मुश्किल नहीं कहूँगा, ये चैप्टर मैं कहूँगा लेंदी जरूर है, क्योंकि पहले आप करेंगे पीसी निकालेंगे, पीसी के बाद बायर की जनरल एंट्री और फिर उसके बाद बैलेंस शीट। लेकिन एग्जाम में कभी इतना लेंदी आ ही नहीं सकता। एग्जाम में पाँच नंबर में पीसी दे दिया, हो सकता है एग्जाम एग्जाम में ये दोनों दे दिया उसने पंद्रह नंबर का, या ये भी पॉसिबल है एग्जाम में ये दे दे और बैलेंस शीट ये दे दे और ये दे दे, ठीक है ना, या फिर सेलर के पॉइंट से पूछेगा। तो ये था हमारा बुक्स ऑफ बायर। आज के एडजस्टमेंट में हमने क्या सीखा? आज के एडजस्टमेंट में हमने सीखा एक तो सीखा हमने unrealised stock. Sir unrealised stock क्या होता है, जब कभी भी कंपनी एक्वायर कर लेती है किसी कंपनी को और ये देखती है कि आपस में उन्होंने आपस में सामान बेचा है तो उनके स्टॉक में जुड़ा हुआ है, तो ऐसे सिचुएशन में क्या करते हैं, हम स्टॉक के वैल्यू को कम कर देते हैं जितना प्रॉफिट एडेड है और उसे गुडविल से मैच कर देते हैं। अगला था हमारा कॉमन डेट। कॉमन डेट के अंदर क्या था, हम एक ही व्यक्ति को सामान बेचते भी हैं और एक ही व्यक्ति को खरीदते हैं, तो ऐसे सिचुएशन में हम हमेशा अपना डेटर कम कर देते हैं क्योंकि वो डेटर हमारा हो चुका है, और अपने क्रेडिटर को क्या करते हैं, कम करते हैं। दोनों चीजें कम करना है। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा कि जब हम एक्वायरिंग करेंगे, जब हम एक्वायरिंग करेंगे तो एक्वायरिंग करते टाइम पे सारे एसेट्स जो यहाँ पे लिए जाएँगे, ए, लिए जाएँगे उसके अंदर ये इंपैक्ट नहीं आएगा कि क्या कॉमन डेट था। एक्वायरिंग तो हम सारे कर लेंगे, उसके बाद फिर सिर्फ बायर कंपनी बैठ के अपनी एडजस्टमेंट एंट्री करके अपनी बैलेंस शीट को पूरा सुधार लेगा। समझे बात? हम पहले ही मत कर देना सर कॉमन डेट था पाँच हजार यहाँ से घटा दो, पाँच हजार यहाँ से घटा दो, तो वो गलत हो जाएगा। इस एंट्री में तो आपको सीधा सीधा सारे एसेट्स उठा के रख लेने हैं और सारे लाइबिलिटी उठा के रख लेने हैं जो जो बोले गए हैं। अब जो कॉमन डेट वाला हो, अनरियलाइज्ड स्टॉक वाला हो या और कोई भी एडजस्टमेंट हो, वो बाद में लगाया जाता है। क्योंकि अगर ऐसा हुआ, सोचो आप, सामने वाली कंपनी मेरे स्टॉक के बदल, बदले ही चल रहा है, सामने वाली कंपनी मैंने दो करोड़ रुपए का स्टॉक दे रखा है और उसमें सिर्फ एसेट्स में स्टॉक दो करोड़ का है। अब मैं बोलूं कि भाई तेरी कंपनी को मैं खरीद रहा हूं, खरीदने के बाद मैं उसका वैल्यूएशन तो लगाऊँगा ना कि दो करोड़ रुपए उसने अरेंज करके तो कैश दिया ही होगा। अगर मैं वैल्यूएशन लगाता हूं कि इसे मैंने ही बेचा है, उसको मैंने ही बेचा हुआ है, और मैं बोलूं कि भैया ये तो मेरा ही स्टॉक है, तो वो ऑटोमेटिक उसकी कंपनी बन जाएगी अगर वैसे देखा जाए तो। तो हम क्या करते हैं, सामने वाली कंपनी ने मुझे पैसे भी दिए थे, ऐसे नहीं कि पैसे नहीं दिए थे, पैसे दिए थे, और वो जो तेरे पास स्टॉक दिख रहा है वो तुम्हारा स्टॉक है, हम परचेज कंसिडरेशन निकालते समय पे या फिर तुम्हें वैल्यूएशन पे करते समय पे हम यही वैल्यू लेंगे स्टॉक का, लेकिन फिर बाद में हम उसको एडजस्टमेंट कर देंगे। ठीक है, क्लियर आपका? तो हमने क्या करा, सबसे पहले पीसी, फिर ये, और फिर जर्नल एंट्री में देख लीजिए तीन से चार, एक जर्नल एंट्री और ऐड हो जाएगा किसका, रियलाइजेशन एक्सपेंस, और वो भी गुडविल से एंट्री करेंगे या कैपिटल रिजर्व से कर लेंगे। हाँ, अब मजे की बात सर, यहाँ पे आपने गुडविल टू स्टॉक किया है, लेकिन मान लो यहाँ पे कैपिटल रिजर्व निकला होता तो यहाँ गुडविल टू स्टॉक नहीं हो रहा होता, कैपिटल रिजर्व टू, क्योंकि मैंने क्या बताया, जब दोनों चीजें आ जाती है तो आप ऐसे थोड़ी बोलोगे थोड़ा सा फायदा थोड़ा सा नुकसान एक ही कंपनी से, तो आप एक ही चीज को लेके चलोगे। मान लेते हैं कि आपकी इस एंट्री के अंदर कैपिटल रिजर्व निकल रहा होता और पूरे सवाल में ही कैपिटल रिजर्व निकल रहा होता, तो ऐसे सिचुएशन में हम ये वाली एंट्री किसको डेबिट करते हैं, कैपिटल रिजर्व टू स्टॉक से इस एंट्री को कंपनसेट करते हैं। ये राइट ऑफ करने का बेसिकली ये एंट्री है हमारा। ठीक है, तो चलिए ये हमारा पूरा का पूरा एक क्वेश्चन आपकी किताब का भी क्वेश्चन था और टेन ईयर में भी डाला हुआ क्वेश्चन था इस तरीके का। आ, तो ये हमने पूरा डन किया।
बच्चे पूछे सर सत्ताईस हजार कैसे आया, क्रेडिटर बीपी को तो ऐड करके बहत्तर हजार से आ रहा है, पता नहीं सत्ताईस हजार कैसे आया। सत्ताईस हजार amalgamation एडजस्टमेंट अकाउंट में बोला हुआ था स्टैच्यूटरी रिजर्व को मेंटेन करना है। देखिए देखिए आप ध्यान से देखिए, कहता है statutory reserve to be maintain more, और स्टैच्यूटरी रिजर्व का ये सत्ताईस हजार भी हमें लेना पड़ेगा, सारे रिजर्व को छोड़ के ये रिजर्व तो लेना ही लेना पड़ेगा, ठीक है। डिबेंचर चैप्टर इशू वाला हमने खत्म कर लिया है लास्ट, और अदर देन कैश की भी मैंने कुछ वीडियोस डाल दी है उसमें। हाँ, बुक्स ऑफ सेलर आप समझ जाओगे, चैप्टर खत्म और कुछ है ही नहीं। मैंने इसलिए एक और बुक्स ऑफ बायर का करा दिया, क्योंकि आज बुक्स ऑफ सेलर करा देता तो फिर मुझे लग रहा था कहीं ना कहीं आप मिक्स ना कर देते, बायर भी सेलर भी। अब दो दिन हो गए ये दो, अब आप आपको ये चैप्टर ना एकदम हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। कैसे आ जाएगा? जितने पीसी वाले क्वेश्चन थे फिर दोबारा एक बार रिवाइज करो उसको, और जो दो दिनों में हमने काम किया यानी अभी तक का जितना भी करा है उनको अगर आप अच्छे से रिवाइज कर लेते हो तो आपको चैप्टर सेलर में दिक्कत ही नहीं आएगी। आपको लगेगा सर सेलर में ऐसे ऐसे होगा, आप कनेक्ट कर पाएगा, बायर ने ये किया था, सेलर ने ये किया था। लेकिन अगर सोचोगे कि सारा चैप्टर एक बार हो जाए क्लास के अंदर तब बढ़िया से बैठ के करेंगे, तो बैठने के बाद सिर्फ बैठे रह जाओगे, कुछ कर नहीं पाओगे, कुछ समझ नहीं आएगा। तो इसलिए सिंपल सी बात है, आप पूरा रिवाइज करके आओगे।